हेलो बच्चों, आपका अपने Tutor Talk चैनल में स्वागत है। आज की वीडियो में हम class 11 Physics का जो चैप्टर है Laws of motion का इम्पोर्टेंट टॉपिक कर रहे हैं। Second law is the real law of motion. Laws of motion chapter में न्यूटन के थ्री लॉज के बारे में बताया गया है, first law of motion, second law of motion और third law of motion. जो second law of motion की हेल्प से हम फर्स्ट लॉ और थर्ड लॉ दोनों को डिराइव कर सकते हैं, जब आप कह सकते हैं दोनों को एक्सप्लेन किया जा सकता है। First law is contained in second law of motion और इसी तरह से also third law is contain in second law of motion. तो इन्हें स्टेप वाइज सोल्व करते हैं। फर्स्ट हम करते हैं first law is contain in second law of motion. कहने का मतलब सेकंड लॉ की हेल्प से फर्स्ट लॉ को एक्सप्लेन किया जाएगा। तो according to Newton second law of motion, जो फोर्स होती है उसका फॉर्मूला क्या होता है? फोर्स का फॉर्मूला होता है F equal mass multiply acceleration, product of mass and acceleration. और अगर एक्सटर्नल फोर्स जीरो हो, कहने का मतलब अगर बॉडी के ऊपर एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई ना की जा रही हो, if no external force is applied, मतलब जो एफ की वैल्यू क्या है वह है इक्वल जीरो। ठीक, अगर एफ की वैल्यू जीरो है तो फिर अगर यहाँ जीरो पुट करेंगे तो एम ए की वैल्यू भी क्या होगी, क्योंकि एम ए की वैल्यू एफ के इक्वल है, एफ जीरो है तो एम ए भी इक्वल है जीरो। ठीक है, तो बॉडी का जो मास हो, अगर बॉडी है तो उसका मास तो ज़रूर होगा, तो mass can not be zero, mass कभी जीरो नहीं हो सकता अगर किसी बॉडी की बात करें। हाँ, तो यहाँ से हम एक्सेलरेशन की वैल्यू निकालें तो ये जीरो हो जाएगी, क्योंकि एम जब उधर जाकर जीरो से डिवाइड होगा, इस तरफ आएगा जीरो अपॉन एम, तो एक्सेलरेशन की वैल्यू हमारे पास आती है जीरो। तो एक्सेलरेशन का बच्चों फार्मूला क्या होता है? Change in velocity upon time. Acceleration का फार्मूला होता है change in velocity upon time, या कह लो एक्सेलरेशन का फार्मूला होता है final velocity minus initial velocity upon time. ये एक्सेलरेशन का फार्मूला है। V minus U, change in velocity हो गया, final velocity minus initial velocity upon time. तो एक्सेलरेशन की वैल्यू अब क्या आ रही है? इक्वल जीरो है। अगर ये जीरो है तो यहाँ से टी उधर जाएगा तो वो भी जीरो हो जाएगा। ठीक है, और हमारे पास क्या बचेगा? V minus U equal to zero. और अगर u को उधर सेंड करते हैं तो ये वैल्यू आ जाएगी v equal u, जो हमें ये बताती है कि इनिशियल वेलोसिटी और फाइनल वेलोसिटी सेम ही है, वेलोसिटी में कोई चेंज नहीं है। लेकिन ये किस केस में हो रहा है? If external force is not applied, अगर एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई नहीं हो रही।
कहने का मतलब अगर u की वैल्यू जीरो है, इनिशियल वेलोसिटी की वैल्यू जीरो है, यानी कि बॉडी रेस्ट पर है, तो कुछ टाइम बाद भी बॉडी की वैल्यू वेलोसिटी जो होगी वह जीरो ही होगी। अगर बॉडी रेस्ट में है तो रेस्ट में ही रहती है, और अगर बॉडी मोशन में है तो मोशन में ही रहती है अगर एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई ना की जाए। जिसे हम लिख सकते हैं कि a body at rest will remain at rest and a body in uniform motion will continue moving uniformly along the same straight line in the absence of an external force, जो कि न्यूटन के फर्स्ट लॉ की डिफाइन है। अब हम सेकंड लॉ की हेल्प से थर्ड लॉ को प्रूव करते हैं। Third law is contain second law, तो सेकंड लॉ की हेल्प से थर्ड लॉ को प्रूव करेंगे। तो यहाँ पर एग्जांपल लेते हैं कि अगर कोई दो बॉडी एक दूसरे की तरफ मूव हो रही हैं तो दोनों का कुछ ना कुछ मोमेंटम होगा। अब मोमेंटम क्या होता है बच्चों? मोमेंटम को हम P से डिनोट करते हैं और उसका फॉर्मूला होता है मास मल्टीप्लाई वेलोसिटी, ये होता है मोमेंटम। ठीक, तो जब ये दोनों बॉडी एक दूसरे की तरफ आती हैं तो कुछ टाइम के लिए एक दूसरे पर फोर्स लगाती हैं, टकराती हैं और फिर बैक मूव हो जाती हैं। तो उस समय इन दोनों बॉडी के मोमेंटम में चेंज आएगा, क्योंकि दोनों के मास तो कांस्टेंट होंगे लेकिन वेलोसिटी चेंज होगी, जिससे अलग-अलग बॉडी के मोमेंटम में क्या आएगा, चेंज आएगा, जिसे हम डेल्टा पी के साथ डिनोट करेंगे। और न्यूटन के सेकंड लॉ ऑफ मोशन के according, according to Newton second law of motion, जो फोर्स का फॉर्मूला होता है, फोर्स प्रोपोर्शनल होती है rate of change of momentum के, कुछ ये वाला फार्मूला होता है। तो इस तरह से हम मोमेंटम का फार्मूला यहाँ से निकाल सकते हैं। मोमेंटम का फार्मूला क्या होगा, फोर्स मल्टीप्लाई टाइम। तो मोमेंटम का फार्मूला इस हिसाब से होगा फोर्स मल्टीप्लाई डेल्टा टी। अब हम अलग-अलग बॉडी के मोमेंटम के चेंज का फार्मूला लिखें तो कैसे लिखेंगे, यहाँ पर हम लिखेंगे डेल्टा पी ए इक्वल होगा एफ। तो बी ऑब्जेक्ट द्वारा ए ऑब्जेक्ट पर फोर्स लगाई गई जब टकरा आपस में टक्कर हुई, और ए ऑब्जेक्ट द्वारा बी ऑब्जेक्ट पर कुछ ना कुछ फोर्स लगी, तो एफ ए बी जो ए ऑब्जेक्ट पर फोर्स लगी उसे एफ ए बी लिखेंगे और मल्टीप्लाई डेल्टा टी। ये फॉर्मूला कहाँ से हमने लिया, न्यूटन के सेकंड लॉ ऑफ मोशन से बनाया। इसी तरह से जो डेल्टा पी बी होगा, मतलब change in momentum of of object B में जो आया, तो जो ऑब्जेक्ट बी पर फोर्स लगी उसे एफ बी ए और मल्टीप्लाई डेल्टा टी। न्यूटन का Second Law of Motion में ये बताता है अगर एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई ना हो, यानी कि आइसोलेटेड सिस्टम हो, तो जो चेंज तो जो total change in linear momentum होगा वह जीरो होगा। यानी कि जो P A plus P B की वैल्यू होगी बच्चों वो होगी इक्वल जीरो। तो इसे आप वेक्टर से शो कर सकते हो मोमेंटम को, क्योंकि फोर्स भी एक वेक्टर क्वांटिटी है। तो ये वैल्यू आगे की जो change in linear momentum, total change in linear momentum होगा वह जीरो होगा। अब इन दोनों की वैल्यू हमें पता है, इसकी वैल्यू है F A B multiply delta T plus F B A multiply delta T. ठीक, अब सामने क्या आएगा, इक्वल जीरो। अब ये डेल्टा टी डेल्टा टी तो कॉमन लेकर अगर उधर सेंड करेंगे तो ये तो हो जाएंगे बच्चों कैंसिल, क्योंकि इन्हें कॉमन लेकर जीरो की तरफ सेंड किया जा सकता है, जीरो से डिवाइड होंगे तो कैंसिल। तो हमारे पास क्या बच गया इस क्वेश्चन में, इस derivation में F A B plus F B A. तो आपके पास बच गया है F A B plus F B A equal zero. और अगर हम एफ बी ए को उधर सेंड करते हैं तो एफ ए बी तो यहाँ रहेगा, अगर एफ बी ए को हम उधर सेंड करते हैं तो इसके साथ माइनस लग जाएगा। तो यह न्यूटन के थर्ड लॉ को एक्सप्लेन करता है कि every action there is equal and opposite reaction, क्योंकि यहाँ पे नेगेटिव साइन आया है। तो इससे क्लियर होता है कि ऑब्जेक्ट ए पर जितनी फोर्स लगी ऑब्जेक्ट बी पर उतनी ही फोर्स लगी, लेकिन ऑपोजिट डायरेक्शन में। Every action there is equal and opposite reaction, जो कि न्यूटन के थर्ड लॉ को एक्सप्लेन करता है। Thanks for watching.